आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियों पर हम डिसक्स करने वाले हैं आपका जो क्लास 7 का जो चाप्टर 8 है व्यादर क्लाइमेट एनिमल एडाप्टिन इसका जो कम्प्लेट जो एक्सरसाइज के सलुशन साथ आपके जो इंटर्नल क्वेस्टन से उसके भ है आप मेरे को कमेट के तुरू या पर जो सोशल मेंडियी का जो इसके तुरू कॉंटक्ट कीजे मैं आपको आपके जो पॉलिकेस ऐख चले बिटा हम आपका स्वेदार आपका जो वेदर है वो ₱ brick जो climates है वो long periods होते हैं then humidity is a low in a tropical reasons यह आपका false हो का जो tropical reasons है वहाँ पर humidity high होता है क्योंकि वहाँ पर rainfall भी ज्यादा होता है और आपको temperature भी ज्यादा high होता है तो यहाँ वहाँ पर आपका humidity है वो बहुत ज्यादा high होते है then आपका जो third of winds is measured with an animal meters ये भी आपका true है instruments है इसका हम use करते हैं wind के जो speed को measure करने के लिए then फिटना अल्टिटूट्स has no role to play in determining the climate of a place ये आपका false है जो altitude है वो भी आपका क्लाइमेट को determine करने के लिए उसका जो major जो role है वो हता है हम देखते हैं आपका जो higher जो altitude से मेंस्स आपको जो हमाले रिजन्स पर आप चले जाएंगे तो हमेशा जो climate है आपको लो आपका जो winter climate है cold climate से वो देखने को मिलता है then next आपका आता है फिलिंग दा ब्लैंक वाले questions ये भी आपके आपके अनिमाल मैमल्स अश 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 लेमिंग वेल्स अट कर्विल लिव्स इन दा पोलार लिजन्स पर रहने वाले जो आपके क्या है दिफरेंट जो एनिमल्स है जो आपके यहां पर पोलार हो जाए का देन जो सेकंड जो है दा लेर्स आप फैट फाट फांट अंडर इसकी नहां फो पोलार बियर इस काल्ड वर्ब्डर अपको थर्ड नंबर का है अनिमल्स देट आर एक्टिव एट नाइट नाइट वैं आर काल्ड नॉक्टरनल अनिमल्स सो यह आपके थर्ड के अंसर हुए दैन फो जा है आपके फॉर्थ का अंसर हुए दैन नेक्स आता है दा स्लॉट हाज ब्लू ग्रीन अलग ग्रूइंग ऑन इस फॉर गिविंग इट ग्रिनिस कलर से आपके फिप्त के अंसर स्लॉट जो क्वेशन से मुल्टीपल जो इसको संफ आपको कॉस्टन से तो यहां पर वीच आप इस इस नौट एन अलिमेंट आफ वेदर अलिमेंट के वेदर कॉन से नहीं है तो आपको यहां पर आ जाएगा फॉर्स एडप्टेशन यह आपके नहीं है टेंपरेचर लिमेडिटी जो यह सभी वेदर है किसके आपके जो एलेमेंट के वेदर है इस यूज तो मेजर करने के लिए सो अभी जस्ट हमने देखा था तो आपका क्या हो जागा एनिमों मीटर सो जो सेकंड का अंसर आपका भी हो जाएगा दें थर्स जो क्वेशन है वीच आप दा फॉलिविंग does the climate not determines आपको जो climate की से determined नहीं होता है तो यहाँ पर आपको different जो points है तो the atmospheric condition in a day. Day to day atmospheric conditions होते है तो वहाँ पर आपका weather determined होता है, climates नहीं होता है. So यह आपका C, आपका answer हो जाएगा. Then precipitation is, यहाँ पर क्या होता है? So इसमें जो है the water that falls from the atmosphere to the earth's surface. तो यह points आपका right हो जाएगा different जो forms होते है precipitations के रैन पॉल आपके जो snow falls के रूप में हम जानते हैं या फिर hell है या फिर snow falls में so यह आपके जो precipitations हुए then next आता है आपका five ने animals living in cold regions have animals जो live करते है cold regions में तो यहां पर different जो points आपको दिये तो B हो जाएगा second fat for additional insulation और small ears so यह आपके fifth के answer B हो जाएगा then आपका sixth number which of the following animals eats lingers in your winter so यहाँ पर आपका caribio जो है वो eat करता है lingers को then seventh number काता है which of this can be found in tropical rainforest tropical rainforest में कौन से जो animals है वो पाय जाते हैं so आपके जो इसका जो answer हो जाएगा A sloth and a tree fox वो पाया जाते है then next आता है आपका number का where would you expect to find a large number of nocturnal animals जो desert desert में आर्केटिक रिजन्स में आपे जो टोपिकल है यहाँ पर आपका answer है desert desert में then next आपको मिलता है for pair assessment इस में जो आपको जो objective type जो filling the blanks जो questions है वो देखने को मिलेगा सब्सक्राइब करते हैं उसको मेजर करते हैं आपका जो थर्ड नंबर के है बहुत ही लिमिटेड अमांट में होता है ने फूर्थ नबर को जो बहुंत जादा लो हो जाता है तब जो है आपको जो आपके जो रिजन को छोड़का अंटक्रिक जाते हैं दैन नेक्स हम पीटा आपका जो नेक्स के हम बात करें है उसमें आपको देखने को मिलेगा दा लो रेट आप स्वेटिंग इना कैमल प्रिवेंट वाटर लॉसेज जो कैमल में जो वाटर लॉसेज को क्यूंकि वहां पर जो है टेंपरेचर बहुंग ज्यादा हाइँ होता है देशिक्स है दा प्रिस्टिपिटेशन इस आपका जो फिलेग्ट का है वो ट्रॉपिकल हो जाएगा सिक्ष में देन नेक्स आता है आपका सेवाथ नंबर का तुछ कैन असर्वाइब ऑन फूट गोविंग ऑन वेरी तीन ब्रांचेस अफ ट्रीज सेवंध का अंसर रोग देन लिव कटर आंड स्पीड आप आप आपका एड के आंसर होई तो यहां पर आपका जो फिलिंग दा विलेंक्स वाले जो क्रेशन से वह कम्प्रेट हो जो नेक्स आपका है त्रू एंड फोले जो क्रेशन मिलते हैं फुर्ज जो आता है वेदर वेदर ड़ेस नाट चेंज फॉर मैनी यह आपका फॉल्स है और आप सबसे हाई जो टैंप्रेशर है वो अप्टर नून में होता है यह भी आपका ट्रू हो जाएगा जो वाटर वेपर जो यह लेबल होते है हमारे जो एट्मॉस्फियर में उसी को हम हुमिडिटी के रूप में जानते हैं दैन नेक्स आवरी पार्ट इस इक्वली वा और जो कोल्ड है वो डिप्रेंट प्लेस पर डिप्रेंट डिप्रेंट हमें देखने को मिलता है तो यह आपका फॉर्थ के आशर हुए दैन नेक्स आपका फिप नंबर का आल पेंगिन्स हैडल तुगेदर इन ग्रूप तो कीप देंसेल वाम यह आपका ट्रू है साथ रह नहीं होते हैं यह भी आपका फॉल्स हो जाएगा अगर यह वीडियो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर किजिये और चैनल को सब्राइब करना ना भूलिये तो चरी आपके जो अंसर ब्रीफ और इस वीडियो क्वेशन से फर्स जो क्वेशन देखते हैं दिफाइन वेदर वेदर मींस वेदर इस दे टूडे कंडिशन अप दे अट्मोस्फेर आप अल पर्टिकुलर प्लेस विद रिगार्ड तो फैक्टर्स लाइक आपके जो वेदर से रिलेक्टेड है यहां पर भी आप जो है यहां तक भी आप नो डाउन कर सकते हैं अगर आपके जो टीचर्स आपको लाओ करते हैं जो साइंटिस्ट जो सांटिस्ट करते हैं वेदर उससे लेटे जो फे अपको मेटिज़ बाविदचित कहलाते हैं जो बापते हैं है जो यह निक्राहीट करने वाले हुआ है उसको है करने ङूशे हैं मेटिर बाटेल है जानते हैं लोडर के जो फोर एलिमेंट्स आपके तींपरचर में आपके जो तेमडिएटी प्रेटेशन और आपके विंड्स यह जो फोर जो झापके यूज आपके वैदर के देन जो फोर्ड वाट है इंस्ट्रुमेंट इस दू मैसर जो मैसर करने घांप उसका यूज़ करते हैं देन नेक्ट जो आता है नेम टू एडपटेशंस दा आर सिन इनिमास फोला रिजन पर पाय जाने ओले जो अनिमास है वो अपने आपको एडप कैसे करते हैं विंटर से बचने के लिए हैं जो एनिमास मैनी इनिमास है थिक फर और लेयर अफ़ाट काल साथ उसमें जो एयर्स के जो होल से हैं वो होते हैं तो उससे जो हीट लॉसे बड़ी से नहीं हो पाता है तो यह आपके फिप्ट का आशर है बटा देन एक्ट जो है वाट इस जो है एक जगर से चोड़ कर दूसरी जगर से होना तो यह माइग्रेशन इस दा मोमेंट आफ इन सर्च अफ फूड वांट एंड से प्लेश तो राइस देर यह यह जो है से प्लेश के तलास में एक जगर से चोड़ का दूसरी जगर जाते हैं आर्केटिक टार्न का एग्जांपल यहां पर दिया हुआ है देन निक्स आपको सेवांत नमर का वाई आर देर ओंली अफ लार्ज एनिममल्स इन द डिजर्ड डिजर्ट एर्या पर लाइर्ज ईनिमल्स पहूंत कम क्यों होते हैं जो बहुत ही क्या होता है हित्द हिंद अप इंडिन अإर्ट हिंड में foods और water भी आवलेबल नहीं होता है तो यह आपके 7th कैंसर भी दे नेक्स वाइड दो tropical forest have a great varieties of plants and animals tropical forest वहाँ पर आपको बहुत ज़दे plants और animals देखने को मिलते हैं so reasons बताना है तो tropical forest लाज variety of animals and the plants because of warm weather constant supply of water and the availability of a wide variety of foods वहाँ पर ज्याद़ तर आप temperature high होता है rain falls बहुत जाद होता है जो जिसके कारण से water supply sufficient होता है सनाथी साथ वहाँ पर different plants grow करते हैं so वहाँ पर रहने वाले जो animals है उनको easily जो foods है वो available हो पाता है so आपके 8 के आंसर भी देन नेक्स बिट आपको answer in detail वाले जो questions मिलेंगे इसमें जो कुछ जो questions के answer आपको long मिलेंगे तो आप अपने needs के according तो आप अपने subject teacher के according तो उसको sort कर सकते हैं यहाँ पर write a sort note on the factors that affect climate climate को जो affect डालने वोले जो factors है तो यहाँ पर latitude से latitude मिस होता है the distance of place from the equator determines that the amount and intensity of sunlight receives there means जो हम जैसे जैसे equator के पास दिखते हैं तो वहाँ पर sunlight से वह जादा होता है देना हम उससे दूर जाते जाते हैं higher latitude में जाते जाते तो पोल तक पहुंचे तो वहाँ पर जो sun जो rays है sun जो lights है वह बहुत ही कम दीश कर पाता है so उससे जो है हमारा जो temperature है वह देरी-देरी क्या होने लगता है decrease होने लगता है तो इसी कारण से higher आपके जो है attitudes में जाते है हिमालय रिजन्स पर तो वहाँ पर हमें जो temperature है बहुत low मिलता है then distance from water bodies water bodies से जैसे हम पता है कि जैसे जैसे हम हम coastal areas पर रहते वहाँ पर temperature उतना ज्यादा differences हमें नहीं मिलता है so then आता है जो जो क्या करते है कि जो आप जो है जितने ज्यादा जो जिस वाम वह ओसें करेंट आएगा तो वह एरिया उसके आसपास वाल एरिया वाम रहेगा cold करेंट से तो उसका आसपास वाला cold हो जाता है सो यह आपके फर्स के आंसर हुए then जो second questions के हम बात करें so how are polar bears and penguins adopt to live in a very cold region so polar bears have the following adoptations to live in a cold region they have thick layers of fur as well as a layer of fat under their skin called blablar so यह जो कुछ जो उसमें जो fats होता है उसके skin के अंदर में या फिर जो उसके जो बाल है वो बहुत जादा घने होते है so जिसके कारण से वो adopt कर पाता है then smaller ears होते है उससे reduce नहीं हो पाता heat losses it has a white colored fur white colors होता है उसका जो fur then उसके जो enemies है उसको छूपकर उसको सिकार कर पाता है then then the wide large far with surf उसके जो पैर है वो बड़ी बड़ी होते है तो यहां पर आप three points या four points मैंने four points दे three points भी आप करेंगे तो enough हो जाएगा then penguins से related है आपका so penguins made adoptations के लिए उसके जो एमपेरर penguins हैंडल in group to stay warm वो एक सांथ रहते हैं ताकि उनको आपस में गर्मी का हैसास हो then the dark colored feathers on the penguins back observe it from the sunlight to keep it वो आप पैंग्विन की पीछे में आपने देखा होगा कि उसका जो color है वो black होता है ताकि जो sunlight आते हैं तो वो squizely observe कर पाए तो यह आपका answer हो जाएगा कि इसका second answer होगे बड़ा then next हम जो third questions के बात करें so third question में briefly describe some adoptations in animals that live in a desert desert area पर रहने वाले जो animals है तो उस interact birds, reptiles and smaller mammals so यह animals रहते हैं then most of them are inactive during the day and are active only at nights so वो जो जो है daytime क्या होता है inactive हो जाता है night में जब temperature down हो जाता है तब वो एक्टी होते हैं then some toads and frogs sleep for eight to nine month until it's range up तक रहन नहीं होता है तब तब तक कुछ जो animals है वो क्या करता है रहे sleeping mode में चले जाते हैं जैसे जैसे आप लोग कभी कभी सोते रहते हैं अर्ली मार्निंग तक वेक अप नहीं होते हो so इसी टाइप से आपके जो frogs और toads हैं वो क्या होते sleeping mode में चले जाते six to eight month क्या करते हैं वो सोते ही रहते हैं then next आता है some like fences are foxes are large ears that keep them cool by glissing body heat winter cold area में हमने देखा था कि उसके जो ears है वो बहुत ही small होते है ताकि उनके जो body का जो hits है वो बाहर निकल पाए then birds like ostrich have long legs and fat feet that help them to run fast on hot sand without sinking into it means आपके ostrich लेखेंगे उनके साब भी बड़े-बड़े pair होते हैं so वो जो है वहाँ से easily वो run कर पाते हैं then six points camel store put as fat in there hum so बटा इसमें आपके जो six points मैंने provides कर दीगे अब five points भी नोट करना चा है तो वो भी आप कर सकते हैं then next बटा आपका आता है fourth number का describe some adoptations in animals that live in a rainforest, rainforest area पर रहने वाले जो animals है तो उनके द्वारा जो adaptation है वो किस तरीके से किया जाता है so यहाँ पर आपको different points मिलेंगे पर जो आता है पैरर्स होते हैं उसके पंजी की बात यहाँ पर किया गया है ताकि वो जो है किसको प्रांचे से उसको इसको पकड़ कर वो हैंग हो सके then monkeys होते हैं उसके long feet होते हैं आम होते हैं ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह easily वो move कर सके then animals like loin and tell जो होते हैं वो जो trees eating fruits leaves but different type के जो plants जो animals होते हैं insects होते हैं उनको वो जो है eat करते हैं then the red-eyed trees frog leaves in a leaves on trees it has stick pads on its feet that help it to clip trees then different animals है तो chickens है या फिर आपके जो pirates have a strong base to crack open the tot sales of nuts nuts के जो बहुत से ज्यादा वो sales होते हैं मजबूत होते हैं उनको टोड़ने के लिए उनके पास क्या होते हैं easily जो उसको वो टोड़ सकते हैं उसको crack open कर सकते हैं so यह आपके fourth answer is better than यह जो 60 points है तो यहाँ पर अभी आप जो 5 जो points है वो आप no down करते हैं तो उ next हम बात करें आपका high order thinking इसके लिए वाले जिसे हम horse questions की रूप में जानते तो इसके आंतर भी मेरे दरग प्रवाइश कर दी गए हैं अगर आपको needs है आपके जो class of subject teacher आपको फूलते हैं तो इसको भी आपनो down कर सकते हैं so यहाँ पर polar bear has a dark skin under its fur how do you think this help the polar bears so यहाँ पर the dark skin under the polar bear help it shock the sun's warm race better means जो dark skin होता है polar bear का तो वो उसको क्या करते है warm को better तरीके से क्या कर पाता है sun race है उसको soak कर पाता है then जो second आता है the tiger says yellow and black strip coated works of the least muscular and can see very well in a dark what habit do you think it lives in में जो tiger में जो spotted होते हैं glass तो उनको वो जो है छुपने के लिए hide होने के लिए मदद करते हैं ताकि वो जो अपने सिकार को easily वो है क्या कर सके सिकार कर सके so यह जो आपका जो higher order thinking skill के questions के answer हुए so better मेरे दोरा यहाँ पर आपका जो exercise से लेटेर जितने भी जो questions थे उसके answer provides कर दिए गए hopefully वीडियो जो आपके लिए helpful होगा अगर helpful है तो please like करना ना बोलिए अपने दोस्तों के साथ भी share कीजिए कुछ आउट साए कुछ problem है तो आप मेरे को social media के तुरू या पिर comments box के तुरू contact कर सकते हैं साथी साथ लाश में आप subscribe करना ना बोलिए so okay बटा thank you